Hey guys welcome and welcome back to my channel. So आज का हमारा प्रॉब्लम है sort an array. सो इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट में हमें क्या दे रखा है, यहाँ पे हमें ना एक एरे ऑफ इंटीजर्स दे रखा है नम्स नेम से, और इस एरे को हमें क्या करना है, सॉर्ट करना है। किसमें, असेंडिंग ऑर्डर में। ओके, सो आपको यहाँ पे कोई भी बिल्ट इन फंक्शन यूज़ नहीं करना है, और जो सॉर्ट करोगे ना उसकी टाइम कम्प्लेक्सिटी जो होगी वो ओ एन लॉग एन होनी चाहिए, और स्पेस कम्प्लेक्सिटी आपका मिनिमम होना चाहिए। ठीक है, सो यहाँ पे अपने को क्या दे रखा है, एरे दे रखा है। अब हमें क्या करना है, इसे सॉर्ट करना है। तो हम यहाँ पे कौन सा एल्गोरिथम यूज़ कर सकते हैं ताकि हमारा क्या हो, टाइम कम्प्लेक्सिटी क्या हो, एन लॉग एन हो। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे merge sort algorithm. Merge sort algorithm आपका क्या होता है, ये डिवाइड एंड कंक्योर एल्गोरिथम पे बेस्ड होता है। इसमें हम करते क्या है, किसी भी प्रॉब्लम को ना सब प्रॉब्लम में कन्वर्ट करते चलते हैं जब तक कि ये सबसे स्मॉलेस्ट प्रॉब्लम में कन्वर्ट ना हो जाए। उसके बाद उस सब प्रॉब्लम को हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। स्मॉलेस्ट प्रॉब्लम से हम क्या करते हैं, सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, और फाइनली हम अपने बड़े प्रॉब्लम को क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि अपना ये डिवाइड एंड कंक्योर एल्गोरिथम आपका merge sort में कैसे वर्क करता है। सो, यहाँ पे देखो अपने को क्या दे रखा है, एरे दे रखा है। तो यहाँ पे तो चार ही एलिमेंट्स हैं, हम पहले देख लेते हैं इससे, फिर फर्दर हम एक बड़ा एलिमेंट भी लेके देखेंगे। ठीक है, सो अपने को क्या करना है ना, इस एरे को डिवाइड करना है। तो इसका इंडेक्स आपका जीरो से लेकर थ्री तक का होगा क्योंकि इसका साइज आपका फोर है। तो अब आप क्या करोगे, इसको डिवाइड करोगे। डिवाइड कैसे करोगे, हाफ हाफ पार्ट्स में आप डिवाइड करोगे। तो आप जब इसको डिवाइड करोगे ना तो फाइव टू आपका एक साथ होगा क्योंकि जीरो से लेकर वन तक ये आपका हो गया इंडेक्स, फिर टू से लेकर थ्री तक का जो भी एलिमेंट्स होगा आप यहाँ पे डालोगे। डाल दिया आपने, ओके। ये प्रॉब्लम आपका सब प्रॉब्लम में कन्वर्ट हो गया है। क्या इसे हम फर्दर भी डिवाइड कर सकते हैं? क्या ये हमारा स्मॉलेस्ट प्रॉब्लम है क्या? नहीं, क्योंकि हम इसे फर्दर भी डिवाइड कर सकते हैं। तो फर्दर हम कैसे डिवाइड करेंगे इसको, ये आपका फाइव होगा, फाइव में हो जाएगा, ये आपका यहाँ पे टू में हो जाएगा, हो गया। इसके बाद आपका यहाँ पे थ्री है और ये आपका वन है। ठीक है, इसको भी आप फर्दर डिवाइड करोगे तो थ्री में हो जाएगा, फिर ये वन में हो जाएगा। ओके, तो अब क्या आप इसे फर्दर डिवाइड कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये सबसे स्मॉलेस्ट प्रॉब्लम में कन्वर्ट हो चुका है, क्योंकि ये सिंगल एलिमेंट है। अब सिंगल एलिमेंट को तो हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते ना, तो हम अब फर्दर डिवाइड नहीं करेंगे। तो इतना दूर तक हमने क्या किया है ना, डिवाइड किया है। अब हम क्या करेंगे, कंक्योर करेंगे। बेसिकली हम इन दोनों को मर्ज करेंगे। तो यहाँ पे जो है पहले हम इन दोनों को मर्ज करेंगे, इन दोनों को करेंगे, फिर इन दोनों से जो बनेगा उसको मर्ज करेंगे, फिर उन दोनों से जो मर्ज करेंगे जो।
फिर ऐसे करके हम क्या करेंगे, मर्ज करते चलेंगे, ठीक है। तो आपका कंक्योर वाला पार्ट हो गया। तो यहाँ पे आप मर्ज कैसे करोगे, यहाँ पे आप जो मर्ज करोगे ना, पहले तो देखोगे फाइव और टू में स्मॉलेस्ट कौन है, टू है, तो टू को आप पहले रखोगे, उसके बाद आप फाइव के रखोगे, हो गया, ये आपका सॉर्ट हो गया ना ये पार्ट, ये सब प्रॉब्लम आपका सॉर्ट हो चुका है। अब इसको देखो सॉर्ट करो, ये आपका यहाँ तक का पार्ट था, अब यहाँ से लेकर यहाँ तक का पार्ट आप सॉर्ट करोगे तो वन पहले होगा, उसके बाद थ्री होगा, राइट। अब ये दोनों सॉर्ट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इन दोनों प्रॉब्लम्स को ना सॉर्ट करके हमारा जो ये प्रॉब्लम है उनको सॉल्व कर लेना है। तो हमारा क्या होगा, यहाँ पे ये एलिमेंट होगा पहले, फिर ये एलिमेंट होगा, मतलब दोनों को हम कंपेयर करेंगे पहले, टू और वन को कंपेयर करेंगे तो वन आपका स्मॉलेस्ट है, तो आप क्या करोगे, वन को रखोगे, फिर इस पॉइंटर को क्या करोगे ना, आप यहाँ पे मूव कर दोगे, क्योंकि आपने वन को चूज कर लिया है, टू को तो नहीं करा है, तो टू का यहीं पे रहेगा। अब इन दोनों को कंपेयर करोगे कि दोनों में से छोटा कौन है, टू छोटा है, तो टू को आप यहाँ पे रखोगे और इसको यहाँ पे पॉइंटर को इस पे पॉइंट कर दोगे। अब इन दोनों को करोगे क्या, कंपेयर, दोनों में छोटा कौन है, थ्री छोटा है, इसका एरे सब खत्म हो चुका है, अब फाइव को यहाँ पे इंसर्ट कर लो। इस तरह से क्या होगा, ये जो प्रॉब्लम है वो आपका यहाँ पे सॉल्व हो गया, ये प्रॉब्लम आपका यहाँ पे सॉल्व हुआ था, ये प्रॉब्लम आपका यहाँ पे सॉल्व हुआ था, ठीक है। इन दोनों को आपने सॉल्व करा तो यहाँ पे ये मिला, राइट। तो इस तरह से हमने क्या किया, प्रॉब्लम को सब प्रॉब्लम में कन्वर्ट करा। कब तक करा, जब तक ये हमारा सबसे स्मॉलेस्ट प्रॉब्लम में कन्वर्ट नहीं हो गया। उसके बाद हमने क्या किया, सॉल्व करना स्टार्ट किया, धीरे धीरे करके हमने सॉल्व करा और फाइनली जो हमारा बड़ा प्रॉब्लम था वो भी हमारा सॉल्व हो गया। तो इस तरह से ये क्या हो गया, सॉर्ट हो गया। हम क्या करते हैं ना, दूसरा एग्जाम्पल भी ले लेते हैं, एक बड़ा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं। Five two three one one यहाँ पे ले लो, उसके बाद आप फोर ले लो, उसके बाद आप यहाँ पे क्या करो, सिक्स ले लो, अम, यहाँ पे ऐसे लेते हैं, यहाँ पे सिक्स देते हैं, यहाँ पे फोर देते हैं, उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे सेवन ले लेते हैं, ठीक है। तो ये अब इस तरह से हमने क्या किया, एक बड़ा सा एलिमेंट ले लिया है। तो ये आपका टोटल साइज कितना हो जाएगा, एट हो गया ना, zero one two three four five six seven, seven index तक है, यानी इसका साइज आपका एट है, टोटल एट एलिमेंट्स है। अब हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे। तो डिवाइड हम कैसे करें, हाफ हाफ कर रहे हैं, वो हमें पता कैसे चलेगा, कोड में आप कैसे करोगे, तो ये आप इसको एल कंसिडर करोगे, इसको आप आर कंसिडर करोगे, यानी आपका लेफ्ट मोस्ट इंडेक्स, ये आपका राइट मोस्ट इंडेक्स हो गया। अब इन दोनों को आप क्या करो, ऐड करके डिवाइड कर दो टू से, तो जो मिड इंडेक्स है वो हमें मिल जाएगा। तो zero plus seven plus by two three हो गया, यानी ये आपका मिड है, ये क्या आपका मिड है। तो आप जो यहाँ पे डिवाइड करोगे ना, यहाँ पे जो एलिमेंट लोगे ये एल से लेकर एम तक का लोगे, फिर एम प्लस वन से लेकर आप क्या करोगे, आर तक का लोगे, ठीक है। तो एल से एम तक का एलिमेंट कौन कौन सा होगा, फाइव टू थ्री वन, ये हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, वन सिक्स फोर सेवन, ये हो गया, ये पार्ट हो गया, हमने इसको डिवाइड कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसको फर्दर डिवाइड करेंगे। तो फर्दर आप डिवाइड कैसे करोगे, तो यहाँ पे भी डिवाइड आप उसी तरह से करोगे। ये आपका यहाँ पे इस एरे के लिए ये आपका क्या होगा, जो एल है और ये जो एम है, ये बेसिकली ये इसके लिए एम था, लेकिन इसके लिए राइट मोस्ट इंडेक्स है। इस एरे के लिए तो ये राइट मोस्ट इंडेक्स है ना। इन दोनों को हम क्या करेंगे, दोनों को ऐड करेंगे, दोनों इंडेक्स को डिवाइड करेंगे तो ये इंडेक्स हमें मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, फाइव बाई टू, फाइव और टू को साथ मिलेंगे, थ्री वन को साथ मिलेंगे, फिर इसको हम डिवाइड करेंगे फर्दर, इसको हम डिवाइड करेंगे फर्दर जब तक हमारा स्मॉलेस्ट में कन्वर्ट नहीं हो जाता। तो ये आपका फाइव होगा, ये आपका टू होगा, ये आपका थ्री होगा, ये आपका वन होगा। क्या अब हम इसे फर्दर डिवाइड कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। तो हम इसको डिवाइड कर लिए, हम इस पार्ट को भी अब डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पे वन सिक्स एक साथ आएगा, फोर सेवन एक साथ आएगा, फिर आप इन दोनों को डिवाइड करोगे तो वन और सिक्स एक साथ आएगा, मतलब एक साथ नहीं, मतलब दोनों डिवाइड होगा। फिर यहाँ पे फोर एंड सेवन डिवाइड होगा, कर लिया हमने डिवाइड। अब हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते क्योंकि ये सिंगल एलिमेंट में कन्वर्ट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से कंक्योर करना है, सॉल्व करना है, मर्ज करना है। तो मर्ज हम कैसे करेंगे, पहले देखो ये प्रॉब्लम से ये प्रॉब्लम बना है, ये प्रॉब्लम से ये प्रॉब्लम बना है, तो इस प्रॉब्लम से जो प्रॉब्लम बना है ना इसको सॉल्व करो पहले। तो इन दोनों को पहले मर्ज करो, मर्ज करोगे तो टू छोटा है तो टू पहले होगा, फिर फाइव होगा। फिर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करो आप, इस लेयर में जितना भी है उसको सॉल्व करो। तो यहाँ पे थ्री वन है, थ्री वन को सॉल्व करोगे तो ये क्या होगा आपका, यहाँ पे वन थ्री होगा। फिर इसको देखो कर लो, वन सिक्स होगा। फिर फोर सेवन को करोगे ये क्या होगा, फोर सेवन होगा। देखो ये जो प्रॉब्लम आया ना इस प्रॉब्लम से आया है, इस सब प्रॉब्लम से आया है, और ये जितना भी प्रॉब्लम ना इस सब प्रॉब्लम से आया है। देखो फर्दर ये डिवाइड होते चला जा रहा है। सो यहाँ पे क्या करना है अपने को, इन दोनों को मर्ज करना है, फिर फिर इन दोनों को मर्ज करना है, ठीक है। इन दोनों को आप मर्ज करोगे तो इन दोनों को मर्ज करोगे तो आप करोगे कैसे, यहाँ पे एक पॉइंटर लोगे, एक पॉइंटर यहाँ पे लोगे, दोनों को कंपेयर करोगे कौन छोटा है, वन छोटा है तो वन को यहाँ पे हम ले लेंगे और इस पॉइंटर को हम यहाँ मूव कर लेंगे। फिर टू और थ्री को कंपेयर करेंगे, टू छोटा है तो टू को यहाँ पे हम रखेंगे और टू वाले पॉइंटर को यहाँ मूव करेंगे। अब इन दोनों को कंपेयर करेंगे, थ्री और फाइव में थ्री छोटा है तो थ्री को यहाँ पे रखेंगे। फिर ये खत्म हो चुका है, इसमें फाइव बचा है तो फाइव को यहाँ पे रख लेंगे। ये देखो पार्ट सॉर्ट हो गया, राइट। अब हम इसको सॉर्ट करते हैं तो यहाँ पे वन और फोर को कंपेयर करोगे तो वन और फोर को जब कंपेयर करोगे तो वन छोटा है, ठीक है, फोर को हम यहीं रखेंगे। फोर और सिक्स में कंपेयर करेंगे फिर तो फोर छोटा है तो फोर को यहाँ पे रखेंगे। फिर सिक्स और सेवन में कंपेयर करेंगे तो सिक्स छोटा है तो सिक्स को रखेंगे, बाकी बचा सेवन तो यहाँ पे रख लेंगे इसको। ये सॉर्ट हो गया। अब इन दोनों सॉर्टेड को हमें मर्ज करना है।
तो अब इन दोनों को जो हम करेंगे मर्ज, यहाँ पे बनेगा क्या, वन वन को कंपेयर करोगे तो दोनों इक्वल है, तो दोनों को हम रख लेते हैं ऐसे, रख लिया हमने। फिर यहाँ पे टू है और ये फोर है, दोनों में छोटा कौन है, टू है, तो टू यहाँ पे रहेगा। फिर आपका ये पॉइंटर यहाँ पे आ जाएगा, दोनों को कंपेयर करोगे तो थ्री छोटा है, थ्री को हम रखेंगे। फिर ये पॉइंटर यहाँ पे आ जाएगा, दोनों में छोटा कौन है, फोर छोटा है, तो फोर को यहाँ पे रखेंगे, फोर वाला पॉइंटर को यहाँ मूव करेंगे। फिर फाइव और सिक्स को कंपेयर करेंगे, फाइव छोटा है तो फाइव को यहाँ पे रखेंगे, और इसका एलिमेंट खत्म हो चुका है, तो अब इसका एलिमेंट बचा है ये दोनों, तो ये दोनों को हम यहाँ पे क्या करेंगे, इंसर्ट कर लेंगे, क्योंकि ये सॉर्टेड है ना, तो इस तरह से हम क्या करेंगे, कंपेयर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हमें यहाँ सॉर्ट रख लेंगे। तो इस तरह से ये प्रॉब्लम आपका क्या हो गया है, जो आपका सबसे बड़ा प्रॉब्लम था जिसे आपको सॉर्ट करना था वो सॉर्ट हो चुका है। तो इसका कोड हम कैसे करेंगे, तो पहले तो अपना एक पार्ट होगा कि डिवाइड करने का, ठीक है। डिवाइड आप यहाँ पे कब तक करोगे, यहाँ पे जब तक आपका एल लेस देन आर रहेगा तभी तक आप करोगे इसको डिवाइड। कैसे आपको पता चल रहा है ये, देखो ये यहाँ से यहाँ तक का है आपका एल, एल ये आपका है, ये आर है आपका, ये एल है, ये आर है, छोटा है, एल छोटा है ना आर से, तभी तो आप इसको फर्दर डिवाइड कर रहे हो, फर्दर डिवाइड कर रहे हो। फिर इसके लिए एल ये है, ये आर है, इसके लिए एल ये है, ये आर है, एल आर एल आर। अब इन दोनों, ये एल इससे छोटा है ना, फाइव जो है इसका इंडेक्स जो भी होगा इससे छोटा होगा, तो हम इसको फर्दर डिवाइड करेंगे। अब एल भी यही है, आर भी यही है, एल भी यही है, आर भी यही है, इसका इसमें एल भी यही है, आर भी यही है, एल भी यही है, आर भी यही है, यानी लेफ्ट मोस्ट इंडेक्स भी यही है और राइट मोस्ट इंडेक्स भी यही है। तो फर्दर हम अब डिवाइड नहीं कर सकते, तो अपना यहाँ पे जो डिवाइड कर, जब करेंगे ना तो हम कंडीशन रख लेंगे जब तक हमारा एल लेस देन आर होगा तब तक इसको हम डिवाइड करेंगे, ठीक है। अगर हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं उसके बाद हम क्या करेंगे, मर्ज करने का काम करेंगे। तो जब हमारा डिवाइड क्या हो जाएगा उसके बाद हम मर्ज करेंगे। तो मर्ज हम कैसे करेंगे, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, देखो अपने पास अभी ये प्रॉब्लम है, ये सब प्रॉब्लम है अभी, तो हम क्या करेंगे, इस पार्ट को पहले मर्ज करेंगे, ठीक है। तो इस पार्ट को जब हम मर्ज करेंगे वो कैसा होगा आपका, तो इसके लिए क्या करो, इसको आप लेफ्ट एरे मान लोगे, एक एरे बना लोगे लेफ्ट एरे जिसमें आप इसको रख लोगे, फिर आप राइट एरे बना लोगे, इसमें रख लोगे आप, ठीक है। अब इन दोनों को आप कंपेयर करोगे कि दोनों में से छोटा कौन है, यहाँ पे एक पॉइंटर ले लोगे, यहाँ पे एक पॉइंटर ले लोगे। अब इन दोनों में छोटा कौन है, टू छोटा है, तो जो आपका जो एरे बनेगा ना उसमें टू आप पहले रखोगे, ठीक है, उसके बाद आप फाइव को रखोगे, ओके। जैसे हम क्या करते हैं, जब हम मर्ज करते हैं, कोई भी लिस्ट आपने सॉल्व करा होगा कि कोई लिस्ट दो सॉर्टेड है उसको मर्ज करना है, आपको पता है कि यहाँ पे आपको जो भी सिंगल एलिमेंट तो सॉर्टेड ही होता है ना, तो जो फर्दर आप कर रहे हो, जैसे यहाँ पे आपने करा वन टू थ्री फाइव था आपका, वन फोर सिक्स सेवन था, तो अगर आपको इसको सॉर्ट करना होता है क्या कर देते, यहाँ पे एक इंडेक्स लेते, यहाँ पे एक इंडेक्स लेते। अब इन दोनों को कंपेयर कर रहे थे, दोनों में कौन छोटा है, जो छोटा उसको यहाँ पे रखते थे और उसको मूव कर देते उस पॉइंटर को, राइट। इस तरह से हम सॉल्व किए थे इस प्रॉब्लम को यहाँ पे।
तो इसी तरह से जो सिंगल एलिमेंट है, वो भी उसी तरह से सॉल्व होगा ना। यहाँ पे क्या होगा, आप ये पॉइंटर लोगे, एक पॉइंटर यहाँ पे लोगे, दोनों को कंपेयर करोगे तो दोनों में से कौन छोटा है, ये छोटा है, टू को रख लिया हमने यहाँ पे, और टू का पॉइंटर आगे बढ़ाया तो पता चला कि इसका एरे ही खत्म हो चुका है। अब जो एलिमेंट बचा है वो पता है कि हमें सॉर्टेड वे में है तो उसको सारे को हम यहाँ पे रख लेंगे, हमने यहाँ पे रख लिया, ये हमें सॉर्टेड मिल गया, इसको भी हम सॉर्ट कर लेंगे, इसको भी हम सॉर्ट कर लेंगे, इसको भी हम सॉर्ट कर लेंगे। तो जो आगे जो मर्ज करना है, इन दोनों को मर्ज करना है, क्योंकि ये दोनों ही तो हाफ पार्ट में डिवाइड होके आया था ना, इससे ये फर्दर आपने कर लिया, फिर इसको पता चलेगा कि हमने यहाँ पे क्या किया, इसको सॉर्ट कर लिया, इसको सॉर्ट कर लिया, वन थ्री मिला, यहाँ से टू फाइव मिला, तो टू फाइव मिला, यहाँ से वन थ्री मिला। अब हम क्या क्या करना है, इसको सॉर्ट सॉर्टेड है, ये भी सॉर्टेड है, इन दोनों को सॉर्ट करके इसको देना है, राइट। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, सॉर्ट करते चलेंगे और हम अपने प्रीवियस फंक्शन को रिटर्न करते चलेंगे। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, अपने फाइनल जो बिग प्रॉब्लम होगा उसको हम सॉल्व कर लेंगे। तो मैंने आपको क्या करती हूँ, कोड भी दिखा देती हूँ। कोड में हमारा क्या होगा, एक डिवाइड वाला पार्ट होगा, एक हमारा मर्ज करने का पार्ट होगा। सबसे पहले अपने को क्या दे रखा है वो हम देखते हैं। अपने को यहाँ पे सॉर्टेड एक सॉर्ट एरे दे रखा है जिसमें आपका नम्स है, यानी एरे है। हमने यहाँ पे क्या किया, एन ले लिया है जो कि आपका राइट मोस्ट इंडेक्स है, नम्स साइज माइनस वन, ठीक है। तो राइट मोस्ट इंडेक्स मिल गया आपको यहाँ पे। आप यहाँ से क्या कर रहे हो, merge sort को कॉल कर रहे हो। merge sort में क्या रख रहे हो, यहाँ पे नम्स, ये एल है और ये आर है, यानी जो आपका शुरू में जो होगा आपका एरे उसका एल क्या होगा, जीरो होगा ना, ये जीरो होगा, ये जीरो होगा, और आर क्या होगा, जो लास्ट इंडेक्स है एरे का वही होगा ना। तो आपने इसको भेजा merge sort के पास। merge sort बेसिकली क्या कर रहा है ना, इसको क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है, और लास्ट में जब डिवाइड क्या बंद हो जाएगा तो वहां से हम मर्ज करना स्टार्ट करेंगे। तो ये merge sort यहाँ से हम कॉल कर रहे हैं। तो merge sort में हम देखो क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे कंडीशन रख रहे हैं जब तक हमारा एल लेस देन आर है तो अपने को मिड फाइंड करना है, यानी मिड इंडेक्स फाइंड करना है। उसके बाद हमें क्या करना है, दोनों को डिवाइड कर देना है, दोनों पार्ट को डिवाइड करना है। तो डिवाइड करने के लिए हम क्या करेंगे, फिर से एक रिकर्सिव कॉल करेंगे, merge sort nums L mid, L से लेकर एक मिड तक, एक merge sort nums mid plus one R तक। तो हमने यहाँ पे डिवाइड किया, ये डिवाइड किया। अब यहाँ पे ये भी रिकर्सिव कॉल करेगा, तो रिकर्सिव कॉल करेगा तो ये भी अपना फर्दर डिवाइड करेगा, ये भी फर्दर डिवाइड करेगा, है ना। फिर ये देखेगा डिविजिबल होगा तो ये भी अपना फर्दर रिकर्सिव कॉल करेगा, तो यहाँ पे ये यहाँ पर आएगा, ठीक है, यहाँ तक आएगा। जब यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे एल लेस देन आर नहीं होगा, तो वहाँ पे तो रिकर्सिव कॉल नहीं होगा, तो रिकर्सिव कॉल नहीं होगा तो वहाँ पे क्या होगा, आपका मर्ज होगा। तो मर्ज फंक्शन उसके बाद काम करेगा। तो मर्ज फंक्शन में हमने क्या क्या सेंड कर रखा है, एल सेंड कर रखा है, मिड सेंड कर रखा है, आर कर रखा है और नम्स एरे कर रखा है। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम सॉर्टिंग का काम कर रहे हैं, दोनों जो सॉर्टेड एरे है उन दोनों को मर्ज करने का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक लेफ्ट एरे बनाएंगे, एक राइट एरे बनाएँगे, ठीक है। दोनों का साइज ले लिया हमने, एल एन और आर एन। तो एल एन आपका mid minus L plus one होगा और आर एन आपका आर माइनस मिड होगा। उसके बाद आप क्या करोगे, वेक्टर लेफ्ट लोगे, एक वेक्टर राइट लेंगे, जो हम यहाँ पे बेसिकली बना रहे हैं, ठीक है, जो लेफ्ट राइट कर रहे हैं ना उसी के लिए हम ले रहे हैं। हमने ले लिया और हमने क्या किया है, दोनों में इंसर्ट, अ, मतलब एरे एलिमेंट इंसर्ट कर दिया है। एलिमेंट कहाँ से कहाँ तक होगा, लेफ्ट में, लेफ्ट एरे में एल से लेकर मिड तक का होगा, राइट, और राइट एरे में आपका मिड प्लस वन से लेकर आर तक का होगा। तो इसलिए हमने क्या किया, एल से लेकर मिड तक का जो भी एलिमेंट है लेफ्ट एरे में इंसर्ट कर दिया है और यहाँ पे एस जीरो लिया है, क्योंकि एस आपका जीरो इंडेक्स स्टार्ट होगा ना, मतलब आप नया एरे बनाओगे तो जीरो इंडेक्स से ही स्टार्ट होगा ना, तब ना जाके उसमें इंसर्ट एलिमेंट करोगे आप। तो यहाँ पे आप एलिमेंट आपने लेफ्ट बना लिया, अ, एरे, फिर यहाँ पे आपने राइट बना लिया। अब दोनों सॉर्टेड एरे आपके पास है, अब उन दोनों को आपको क्या करना है, सॉर्ट करना है, ठीक है। सॉर्ट करना है तो हम क्या किए, एक लेफ्ट स्टार्ट लिए हैं एल एस नेम से और राइट स्टार्ट लिए, जो कि एक तरह से बोल जा, बोला जाए, जो मैं पॉइंटर बता रही थी ये आपका पॉइंटर है एक तरह से, जो इंडेक्स है ये आपका स्टार्टिंग इंडेक्स है दोनों लेफ्ट एरे का और राइट एरे का, ठीक है। और जो मर्ज करोगे ना, तो मर्ज वाला करोगे तो आप रखोगे कहाँ पे, वो स्टार्टिंग इंडेक्स कहाँ से होना चाहिए, वो आपका एल से होना चाहिए। देखो ये बात मैं समझाती हूँ, अच्छे से देखना इसको। जो ये आप यहाँ पे सॉर्ट करोगे, जो आपका ये सॉर्ट मिल रहा है, ये सॉर्ट मिलेगा, ये सॉर्ट मिलेगा, यहाँ पे मिला है ना, तो इसका स्टार्टिंग इंडेक्स क्या होगा, एल होगा ये, और इस एरे का स्टार्टिंग इंडेक्स क्या होगा, ये एल होगा। इसका जो इंडेक्स होगा यहाँ से लेकर यहाँ तक का वो होगा, ठीक है, ये एल होगा। तो ये इसलिए हम क्या करेंगे, ये एल लेके चलेंगे स्टार्टिंग इंडेक्स, इसलिए हमने यहाँ पे क्या किया है, ये एल लिया है, ठीक है। एम एस हमने जो merge sort कर रहे हैं, मर्ज सॉर्टिंग के बाद जो हम एरे में स्टोर कर रहे हैं उसका स्टार्टिंग इंडेक्स जीरो नहीं होगा, हमेशा एल होगा, जो कि आपको कहाँ से मिलेगा, देखो यहाँ से मिलेगा zero one two, zero one two three. इसके लिए एल क्या होगा, जीरो होगा, लेकिन इसके लिए एल जीरो नहीं होगा, इसके लिए क्या होगा, ये फोर फाइव सिक्स सेवन, इसके लिए ये एल फोर होगा। इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पे ना, जो लेंगे, क्योंकि जो हम सॉर्टेड कर रहे हैं ना वो हम नम्स में ही रख रहे हैं, कोई एक्स्ट्रा एरे यूज नहीं कर रहे हैं, इसलिए हम एम एस को लेंगे एल से, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये लूप चलाएँगे। ये लूप कब तक चलाएँगे, जब तक हमारा L S less than L N होगा एंड आर एस आपका लेस देन आर एन होगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे लेफ्ट एल एस अगर लेस देन है राइट आर एस से, तो हम क्या करेंगे, nums M S plus plus करेंगे और उसमें left L S plus plus कर देंगे। यानी देखो इसका मतलब पोस्ट इंक्रीमेंट होता है, पहले जो एल एस पे जो होगा वो आप इंसर्ट कर लोगे ना, नम्स एम एस में, फिर एम एस को भी इंक्रीमेंट करोगे और एल एस को भी इंक्रीमेंट करोगे। अलग से लिखने के बजाय आप क्या कर सकते हो, इसी में भी लिख सकते हो, या तो यहाँ पे एम एस लिख लो, यहाँ पे एल एस लिख लो और आगे चल के अगले लाइन में इंक्रीमेंट कर दो, ये कर सकते हो। तो उसकी ज़रूरत नहीं है, आप एक ही लाइन में कर सकते हो। अदरवाइज अगर आपका क्या है, राइट छोटा है या इक्वल भी है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे इस तरह से इंसर्ट कर लोगे, ठीक है, ये हो गया। अगर दोनों एरे में से कोई भी एरे थोड़ा बच गया है एलिमेंट, तो बाकी बचा एलिमेंट हम क्या करेंगे, उसमें इंसर्ट करेंगे। अगर हमारा एल एस बच गया है, एल एस अगर लेस देन एल एन है, यानी अभी भी एलिमेंट अगर बचा हुआ है हमारा, तो हम क्या करेंगे, nums M S plus plus में left L S plus plus करते चलेंगे, हमारा जितना भी लेफ्ट में बचा हुआ होगा एलिमेंट आपका नम्स में इंसर्ट हो जाएगा, और आपका जो भी राइट में बचा होगा वो आपका यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका मर्ज फंक्शन इस तरह से कॉल होगा। तो अब जब ये कर लोगे तो इस तरह से आपको क्या मिल जाएगा, सॉर्टेड एरे मिल जाएगा। ओके, सो यहाँ पे जो टाइम कम्प्लेक्सिटी हम क्या हो रहा है, देखो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम इसको फर्दर डिवाइड कर रहे हैं। देखो यहाँ पे एट एलिमेंट्स है, तो एट एलिमेंट्स को आप डिवाइड कब तक किए हो, एक पार्ट यहाँ पे डिवाइड किए हो, यहाँ पे एक बार डिवाइड किए हो, यहाँ पे एक डिवाइड किए हो, यानी आप थ्री टाइम्स डिवाइड किए हो, ठीक है। तो लॉग एन आपका जो होगा टू पी पावर एन जो होगा, ये आपका क्या होगा, यहाँ पे एट होगा, जो कि आपको थ्री मिलेगा, राइट। इसलिए यहाँ पे क्या होगा, ये आपका हो गया लॉग एन हो जाएगा डिवाइड करने का। अब चूंकि सॉर्ट कर रहे हो तो आप एक एक एलिमेंट के थ्रू ट्रावर्स भी कर रहे हो ना, इसलिए ये क्या हो जाएगा आपका जो मर्जिंग के काम हो जाए ये एन लॉग एन का होगा, एन का होगा, ठीक है। तो ओवरऑल इसका आपका क्या हो जाएगा, एन लॉग एन होगा, डिवाइड के लिए इतना, मर्ज के लिए आपका एन लगेगा, ठीक है। तो एन लॉग एन ये हो जाएगा। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe कर देना। Thank you.